Pasta मैक्रोनी तो कभी कभी हम घर पर बना ही लेते हैं, बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, लेकिन क्या आपने दाल पास्ता कभी ट्राई किया है, कभी बनाया है? तो चलिए आज बनाते हैं दाल पास्ता और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रीमी बनता है, बहुत ही डिलीशियस बनता है, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएगा। और एक बार अगर आपने ये दाल पास्ता बना लिया तो बार बार इसको आप बनाएंगे अपने बच्चों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं, बनाते हैं दाल पास्ता। मैं हूँ उषा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।
दाल पास्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर पैन रख दिया है और गैस की फ्लेम को हमने मीडियम कर लिया है। इस तरीके का कोई चौड़े तले का पैन ले लेना या पतीला ले लेना। पैन में ऐड करेंगे हम तीन बड़े चम्मच Olive oil और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। आप चाहो तो कोई भी ऑयल ले सकते हैं, सिर्फ सरसों का तेल मत लेना। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम एक बारीक कटा हुआ प्याज और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसको हमने गोल्डन ब्राउन या पिंक नहीं करना है, भूनना नहीं है इसे, बस इसे ऐसे ही हमने ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर हमने गाजर ऐड कर दी है बारीक कटी हुई। इसके बाद में shimla mirch ऐड कर देंगे, लाल और पीली वाली। अगर आपके पास में ये shimla mirch नहीं है तो हरी वाली भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर ऐड कर दिया हमने लहसुन। यहाँ पर हमने पाँच लहसुन की कलियाँ ऐड कर दी है। बड़े वाला लहसुन है तो पाँच ऐड की है। और यहाँ पर अच्छे से मिला लेंगे इसको। दाल पास्ता में लहसुन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर देना। और यहाँ पर हमने इन सब्जियों को पकाना नहीं है बहुत ज़्यादा। यहाँ पर बस ये सब्जियाँ पानी छोड़ दें, इतना ही हमने पकाना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जियों ने जो है पानी छोड़ दिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम हल्दी। यहाँ पर हम आधा टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे इसको। इसके बाद में ऐड करेंगे इसमें हम मूंग की दाल। यहाँ पर हमने मूंग की दाल को अच्छे से तीन चार बार पानी से धो लिया है और दो घंटे पहले इसको भिगो दिया था। ऐड कर देंगे इसको। आप चाहो तो कोई भी दाल ले सकते हैं, छिलके वाली हरी दाल या मसूर की साबुत दाल ले सकते हैं, मसूर की धुली हुई दाल ले सकते हैं। आपको जो दाल पसंद है, जो जल्दी से पक जाए, अरहर की दाल भी ले सकते हैं, लेकिन उसको थोड़ा सा पहले पका लेना। और यहाँ पर हमने जो है इस कप के हिसाब से आधा कप दाल ली थी और इसको अच्छे से भिगो दिया था दो घंटे के लिए और अच्छे से मिला लेंगे इन सबको। अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी। यहाँ पर हम दो glass पानी ऐड कर देंगे। एक glass ऐड कर दिया हमने, एक और ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। और इसके बाद में फ्लेम को हाई कर देंगे और इसमें एक उबाल ले आएंगे। आप देख सकते हैं दाल में एक अच्छा सा उबाल आ गया है। अब गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इसको कवर कर देंगे दाल को और इसको आठ दस मिनट पका लेंगे। दस मिनट हो गए हैं, चलिए चेक करते हैं। आप देख सकते हैं दाल जो है अच्छे से पक गई है। ध्यान से चेक करना है, गर्म है बहुत ज़्यादा।
इसके बाद में इसमें ऐड करेंगे हम pasta sauce, चार बड़े चम्मच ऐड कर देंगे। कोई भी pasta sauce आपके पास में है आप डाल सकते हैं इसमें। अगर आपके पास में pasta sauce नहीं है तो टमाटर को जो है दरदरा सा पीस लेना और उसमें लहसुन और जो पिज़्ज़ा की सीजनिंग होती है, Origano होती है, उसको डालकर पका लेना है आपने अच्छे से और उसके बाद में इसको ऐड कर देना है। यहाँ पर अच्छे से मिला लेंगे इन सबको। इसके बाद में ऐड कर दी हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच कुटी हुई Kali mirch और साथ में ऐड कर देंगे इसमें दो छोटे चम्मच Origano जो पिज़्ज़ा की सीजनिंग होती है और एक छोटा चम्मच हमने यहाँ पर Chilli flakes ऐड कर दिए हैं और नमक ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद में इसमें ऐड करेंगे हम 200 ग्राम pasta. यहाँ पर हमने Fussili pasta लिया है। आप कोई भी pasta जैसे पेने pasta, मैक्रोनी pasta, आप कोई भी pasta ले सकते हैं अपनी मनपसंद का। अच्छे से मिला लेंगे इसको। अब इसको कवर कर देंगे और 12 से 15 मिनट इसको पका लेंगे। pasta को पकते हुए लगभग 15 मिनट हो गए हैं। चलिए चेक करते हैं। बीच बीच में इसे हमने चेक भी कर लिया था, घुमा दिया था एक दो बार ताकि पैन के साथ में लगे नहीं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं pasta जो है अच्छे से पक गया है, सॉफ्ट हो गया है। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इस स्टेज पर नमक को चेक कर लेना, अगर कम है तो नमक को ऐड कर देना। यहाँ पर कम है तो ऐड कर दिया हमने नमक। इसके साथ ही थोड़ा सा Origano और ऐड कर देंगे और थोड़ी सी Kali mirch भी ऐड कर देंगे ताकि बढ़िया सा pasta बनकर हमारा रेडी हो जाए। और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद में ऐड करेंगे इसमें हम Processed cheese. यहाँ पर हमने तीन ब्लॉक्स लिए हैं Processed cheese के और इसको कद्दूकस कर लिया है। और अगर आपके पास में ये वाला चीज़ नहीं है तो जो चीज़ स्लाइस आती है जिसको कि हम सैंडविच में और बर्गर में यूज़ करते हैं, डालते हैं, तो उसको भी आप जो है टुकड़े करके इसमें ऐड कर सकते हैं। उससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अच्छे से मिला लेंगे इन सबको। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अब इसको कवर कर देंगे और दो तीन मिनट पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, चलिए चेक करते हैं। आप देख सकते हैं चीज़ हमने डाला है वो सारा अच्छे से पिघल गया है। अच्छे से मिला लेंगे। अब इसके लिए एक तड़का बनाएंगे। हमने यहाँ पर दो चम्मच जो है Olive oil लिया है, गरम कर लिया है इसको। अब गरम गरम Olive oil में ऐड करेंगे हम लहसुन। यहाँ पर हमने चार पांच लहसुन की कलियाँ जो है चॉप कर ली है और यहाँ पर Chilli flakes ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच। अच्छे से मिला लेंगे इसको और इसको ऐड कर देंगे pasta के ऊपर। अब ढक्कन लगा देंगे और इसको एक दो मिनट हम जो है ऐसे ही रहने देंगे। गैस को बंद कर देते हैं। अभी एक मिनट हो गया है, चलिए चेक करते हैं। आप देख सकते हैं pasta जो है बिल्कुल रेडी है, लेकिन ये थोड़ा गाढ़ा है। अगर आप ऐसे ही इसको खा सकते हैं, गाढ़ा आपको पसंद है pasta तो इसको आप ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको थोड़ा पतला चाहिए, बहुत ही क्रीमी चाहिए, टेक्सचर होटल वाला टेक्सचर चाहिए, तो यहाँ पर हमने गर्म पानी ऐड किया है और अच्छे से मिला लेंगे इसको और थोड़ा पानी और ऐड कर देते हैं इसमें।
आप अपने अकॉर्डिंग पानी को ऐड कर देना और अच्छे से मिला लेंगे, लेकिन गर्म पानी ऐड करना है क्योंकि इसमें हमने चीज़ वगैरह डाला है तो ठंडा पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। अब गैस को जला लेंगे और इसमें एक अच्छा सा उबाल लेके आएंगे। फ्लेम को हाई कर देंगे। आप देख सकते हैं pasta में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है। अब गैस को बंद कर देंगे। पानी को जो है आपने सबसे लास्ट में ही ऐड करना है, क्योंकि पहले कितना भी पानी ऐड करेंगे pasta जो है लास्ट में गाढ़ा ही हो जाएगा। तो जब आपने सर्व करना है, खाना है, तब अब इसमें गर्म पानी ऐड कर देना है और बढ़िया सा हमें जो है क्रीमी और बहुत ही अच्छा टेक्सचर वाला pasta मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम बेसिल ऐड कर देंगे। ये इटालियन बेसिल है। अगर आपके पास में नहीं है तो आप तुलसी के दो तीन पत्ते काट कर इस तरीके से डाल सकते हैं। दाल पास्ता बिल्कुल रेडी है। अब इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। दाल पास्ता की प्लेटिंग हमने कर ली है और इसे गार्निश किया है हमने बेसिल के साथ में और Grated cheese के साथ में। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रीमी और बहुत ही डिलीशियस बना है ये pasta. और हाँ, इस pasta को आप अपने तरीके से भी बना सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर चीज़ यूज़ किया है, बेसिल, Origano यूज़ किया है। अगर आपके पास में नहीं है तो आप इसको बिल्कुल स्किप कर दें, बिल्कुल छोड़ दें इसको, और आपके पास में जो भी सामान है उसके अकॉर्डिंग इस pasta को बनाएं। तो इस pasta को आप कब ट्राई कर रहे हैं और आपका pasta कैसे बना है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा है और आपके काम का है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक ऐसी नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।